Blur दिख रहा है मुझे, बिल्कुल ऐसा ही दिखाई देता है अगर मैं चश्मा ना पहनूं। अब हम अगर चश्मा लगा लेते हैं, अब सब कुछ क्लियर है। Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हम देख रहे हैं lenses from SSC class 10 science 1 chapter number 7। आज देखेंगे इसका Lecture 5, जिसमें बात करेंगे defects of vision and their correction. आंख में कौन सी भिन्न भिन्न प्रकार की तकलीफें हो सकती हैं एंड उनको करेक्ट किस तरह करना है, ठीक किस तरह करना है। If you are new to channel, subscribe करना, शेयर करना, वीडियो को लाइक भी करना। चलिए शुरू करते हैं। Before we understand the defects, problems, मैं आपको दो बातें बताना चाहूंगा। ये बच्चा है, बच्चे का नाम है लालू, लालू एंड मेरे पीछे एक ट्री दिख रहा है, पेड़ दिख रहा है। अब उस बच्चे एंड ट्री के बीच में डिस्टेंस बहुत ज्यादा है, ठीक है, इनके बीच का डिस्टेंस बहुत ज्यादा है, फिर भी उस बच्चे को, लालू को ट्री एकदम क्लियरली दिखाई दे रही है। देखो लालू की आंखें नॉर्मल है, उसको कोई तरह की तकलीफ नहीं है, तो उसको ट्री एकदम क्लियरली दिखाई दे रही है। आपको एक बात बताऊं, for a normal human eye, हम्म, जिसकी आंख नॉर्मल है, आप ऑब्जेक्ट को कितना भी दूर रख दोगे ना, क्लियरली दिखाई देगा। आप अपने विंडो से दूर की बिल्डिंग्स देखो, पेड़ देखो, ट्रीज देखो, सब कुछ क्लियरली दिखाई देंगे अगर आपकी आंख नॉर्मल है तो। हवा में उड़ता हुआ एरोप्लेन देख लो, क्लियरली दिखाई देगा। रात को उठकर चंद्रा देख लो, मून देख लो, वो भी क्लियरली दिखाई देगा। ऑब्जेक्ट कितना भी दूर हो क्लियरली दिखाई देता है to a normal human eye. समझ रहे हो? तो यहां पर हम Far point, ये Far point क्या होता है इसको हम डिफाइन करते हैं। चलो देखो, the farthest distance of an object from a human eye, आंख और ऑब्जेक्ट के बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए at which it is clearly visible without stress on the eye, so that वो ऑब्जेक्ट आपको क्लियरली दिखेगा विदाउट स्ट्रेस। आंख और ऑब्जेक्ट के बीच में कितना डिस्टेंस होना चाहिए? मैंने आपको क्या बताया, ऑब्जेक्ट कितना भी दूर हो वो क्लियरली दिखेगा। मतलब मान लो कि मैंने ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखा, इनफाइनाइट डिस्टेंस पे रखा, तो भी वो क्लियरली दिखाई देगा। So for a normal eye far point कहां होता है? इन्फिनिटी पे होता है। सिंपल भाषा में ऑब्जेक्ट को आप इन्फिनिटी पे भी रख दोगे वो आपको क्लियरली दिखाई देगा। The far point is at infinity. समझ रहे हो बात को, मेरी भावना समझ रहे हो, समझ रहे हो ना? ठीक है। दूसरी बात, ये हमारा दूसरा बच्चा है, बच्चे का नाम है टॉमी। टॉमी के हाथ में है एक बुक, वो बुक पढ़ रहा है। अब टॉमी की आंख और बुक के बीच में एक मिनिमम डिस्टेंस 25 सेंटीमीटर का होना चाहिए, तब जाके उसकी आंख बुक पे फोकस कर पाएगी, बराबर है। तो यहां पर हम डिफाइन करेंगे Near point. क्या होता है Near point? सुनो, the minimum distance of the object from human eye, आंख और ऑब्जेक्ट के बीच में का minimum distance at which the object is clearly visible without stress on the eye.
आंख और ऑब्जेक्ट के बीच में मिनिमम डिस्टेंस 25 सेंटीमीटर का होना चाहिए, तब जाके वो क्लियर दिखेगा। अगर हम ऑब्जेक्ट को और नजदीक लेके आते हैं तो आंख पे स्ट्रेन आने लगेगा, स्ट्रेस आने लगेगा, थोड़ा पेन होने लगेगा एंड वो ऑब्जेक्ट आउट ऑफ फोकस चला जाएगा। तो ये दो बातें हमें समझ में आ रही हैं। Near point क्या होता है? Minimum distance between the object and the eye 25 centimetre. Far point क्या होता है? Maximum distance between the object and the eye, and वो मैक्सिमम डिस्टेंस कितना है? इन्फिनिटी है। समझ रहे हो? भावना पहुंच रही है ना अब तक? हाँ या ना? पहुंच रही है ना? ठीक है। एक आखिरी बात बताता हूं। मान लो कि यहां पे नॉर्मल आई ली है एंड एक पेड़, एक ट्री बहुत दूर पड़ा हुआ है। उस ट्री से आने वाली जो रेज हैं उन रेज को कॉर्निया बेंड करता है, हमने पढ़ा है, फिर लेंस बेंड करती है एंड ये रेज कन्वर्ज होके they will focus on the retina and retina के ऊपर एक इन्वर्टेड रियल इमेज बनती है, बराबर है ना? The image is formed on the retina and तब जाके हमें वो चीज क्लियरली दिखाई देती है। रेटिना के ऊपर फोकस होना चाहिए, बराबर बराबर। लेकिन हमें क्या पढ़ना है? हमें डिफेक्ट्स पढ़ने हैं। हमारे पास दो मेन डिफेक्ट्स हैं। एक होता है Myopia जिसको बोलते हैं नियर साइटेडनेस Myopia, एंड एक होता है Hypermetropia जिसको बोलते हैं फार साइटेडनेस। तो सबसे पहले पकड़ते हैं Myopia को एंड उसको धो डालते हैं। चलिए देखो, ये है Myopia. दूर का दिखता नहीं है, नजदीक का दिखेगा। मेरे को भी Myopia है ना, अगर मैं कुछ रीड कर रहा हूं तो वो मुझे क्लियरली दिख रहा है, लेकिन दूर का मुझे घंटा कुछ नहीं दिखाई देता है। Are you understanding? मुझे ना सिर्फ एक मीटर तक ही दिखता है। अगर कोई ऑब्जेक्ट एक मीटर से ज्यादा दूर रख दिया तो मेरे लिए वो ब्लर हो जाएगा। सो कैन आई से मेरा Far point इन्फिनिटी पे नहीं है, मेरा Far point एक मीटर पे है। मुझे चीजें एक मीटर तक ही दिखती हैं, उसके आगे ब्लर हो जाती हैं। Are you understanding? So my far point, मेरा far point, it has shifted towards me. समझ रहे हो? अब वो इंफिनिटी पे नहीं है। तो ये होता है Myopia. क्या होता है? The far point of the eye is not at infinity, it has shifted closer to the eye. तुम्हारे आंख के नजदीक आ गया है, समझ रहे हो? तो देखो Myopia को हमने क्या बोला है? नियर साइटेडनेस। नियर साइटेड मतलब नजदीक का दिखता है, नियर साइटेड, दूर का नहीं दिखेगा। तो मान लो कि ये एप्पल है जो मैंने मेरे आंख से एक मीटर पे रखा है। एप्पल से जो रेज आ रही है वो बराबर कन्वर्ज होंगी and they will focus on the retina. एक रियल इन्वर्टेड इमेज बराबर रेटिना पे बनेगी एंड मुझे वो क्लियरली दिख रहा है। ठीक है, nearby objects can be seen clearly. तो इश्यू क्या है? देखो, व्हाट इज द इश्यू? अगर कोई ऑब्जेक्ट बहुत दूर है एंड उससे जो रेज आ रही है लाइक दिस, ये जो रेज है ना, ये बहुत ज्यादा कन्वर्ज हो जाती हैं एंड इनका जो इमेज है वो रेटिना के पहले बन जाता है। जो फोकस्ड इमेज रेटिना पे बनना चाहिए था वो कहां बना? In front of retina. तकलीफ समझ रहे हो? The issue, understand the issue. The image of a distant object is formed in front of the retina. समझा? अभी इसका रीजन क्या है, रीजन भी समझते हैं। सबसे पहला रीजन क्या बोलता है? The curvature of the cornea and the eye lens increases. Cornea का कर्वेचर बढ़ गया, लेंस का कर्वेचर बढ़ गया। आप जरा सोच के मेरे को बताओ, अगर कर्वेचर बढ़ गया तो लाइट ज्यादा बेंड होगी, एंड अगर लाइट हद से ज्यादा बेंड होती है तो जो इमेज है, फोकस्ड इमेज, वो रेटिना के पहले बन जाएगा। तो ये पहला तकलीफ है। क्या तकलीफ है? कॉर्निया एंड लेंस का कर्वेचर बढ़ गया है। कर्वेचर बढ़ गया है तो लाइट को ज्यादा बेंड कर रहे हैं एंड इमेज रेटिना के फ्रंट में बन रही है। ये एक बात। कूल। दूसरी बात सुनो, ध्यान से सुनना। लेंस को पकड़ के कौन रखता है? Suspensory ligaments. एंड ये सस्पेंसरी लिगामेंट्स किसको अटैच्ड है? सिलियरी मसल्स, बराबर। तो जब सिलियरी मसल्स रिलैक्स्ड होते हैं, ऊपर वाला डायग्राम, सस्पेंसरी लिगामेंट्स खींचे हुए हैं एंड लेंस कैसी है? फ्लैट है, बराबर। लेकिन जब ये सिलियरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो सस्पेंसरी लिगामेंट्स लूज हो जाते हैं, उनके ऊपर का जो टेंशन था वो रिलीज हो जाता है एंड हमारी लेंस कैसी हो जाती है? कर्व्ड हो जाती है, लाइक दिस, बराबर है। तो Myopia में क्या होता है ना, ये सिलियरी मसल्स स्पैज्म हो जाते हैं। स्पैज्म मतलब क्या? ये लोग कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में अटक गए हैं, ये मसल्स बराबर से रिलैक्स हो पा रहे नहीं हैं। एंड अगर मसल्स रिलैक्स नहीं होंगे तो लेंस कैसी होगी? कर्व्ड रहेगी, ज्यादा राउंडेड रहेगी। एंड अगर लेंस ज्यादा राउंड है तो वो लाइट को ज्यादा कन्वर्ज करेगी एंड इमेज रेटिना के पहले बनेगी। कहानी समझ रहे हो पक्का? तो देखो क्या हो रहा है यहां पे, the muscles near the lens, कौन से muscles? Ciliary muscles, they are not able to relax properly, वो लोग अटक गया है, स्पैज्म हो गया है। And that is why the converging power of the lens remains large. Lens light को ज्यादा कन्वर्ज करेगी, ज्यादा बेंड करेगी। समझा? रीजन समझा? एकदम तोड़ फोड़ के ऐसा बाहर निकल के मैंने बताया है, आई होप समझ में आया है। एंड एक और रीजन है, हमारा जो आईबॉल होता है ना वो थोड़ा सा लंबा हो जाता है, लाइक दिस। आंख के अंदर ना एक फ्लूइड होता है, विट्रियस ह्यूमर। अगर उस फ्लूइड का प्रेशर बढ़ जाता है ना तो आईबॉल कैसा हो जाएगा? थोड़ा सा लंबा हो जाएगा। तो मेरे को बताओ, if the eyeball elongates the distance between lens and retina बढ़ जाएगा, एंड अगर डिस्टेंस बढ़ेगा तो नेचुरली इमेज कहां बनेगी? रेटिना के फ्रंट में बनेगी।
बराबर है, तीनों रीजन समझा पक्का? तो अब इसको हम करेक्ट किस तरह करेंगे, व्हाट इज द correction? तो ये लाइट की रेज आ रही है, अब मुझे बताओ इश्यू क्या है? लाइट की रेज ज्यादा कन्वर्ज होके इमेज रेटिना के फ्रंट में बन रही है, तो हम क्या करेंगे ना, ये जो लाइट की रेज आ रही है इनको हम डाइवर्ज करके आंख में भेजेंगे। अब डाइवर्ज कैसे करें? हमने पढ़ा है concave lens is a diverging lens, तो हम क्या करेंगे, आंख के आगे एक कॉन्केव लेंस रख देंगे। तो क्या होगा, ये जो रेज आ रही है वो डाइवर्ज हो जाएंगी लाइक दिस, देखो डाइवर्ज हो गई, एंड अब ये रेज बराबर कन्वर्ज होके फोकस होंगी on the retina, and image कहां बनेगी, रेटिना पे बनेगी। सिंपल सी बात है। क्या किया हमने, कॉन्केव लेंस आंख के आगे रख दिया, खत्म हो गई बात। तो what did we do, the defect can be corrected by using a concave lens, a diverging lens of appropriate focal length. अब सबका अलग रहेगा फोकल लेंथ, ठीक है ना, सबका पावर अलग होता है चश्मे का। एंड एक और बात, कॉन्केव लेंस उसका फोकल लेंथ नेगेटिव होता है, तो चश्मे का पावर कैसा रहेगा, नेगेटिव रहेगा। मेरे चश्मे का पावर माइनस वन है, मेरे को एक मीटर तक दिखता है, मेरे को Myopia है, सिंपल। लास्ट बात, चश्मे में एक्चुअली ऐसी कॉन्केव लेंस यूज नहीं होती है, ये वाली लेंस यूज होती है, इसको बोलते हैं नेगेटिव मेनिस्कस लेंस। इसका काम भी वही है, डाइवर्जिंग लेंस ही है, लेकिन फर्क इतना है कि इसका एक साइड कॉन्वेक्स है एंड एक साइड कॉन्केव है। एंड अगर आप ध्यान से देखोगे बीच में पतली है एंड साइड में मोटी है। जितने लोग को Myopia है, जो भी लोग देख रहे हैं, अपना चश्मा निकालो, बीच में टच करो, बीच में पतला रहेगा, साइड्स में मोटा रहेगा। क्या बोलते हैं इसको, negative meniscus lens. Focal length क्या होती है, नेगेटिव होती है इसकी। कूल कूल। तो Myopia का पूरा ओवरव्यू आपको दे देता हूं एंड इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आपका पूरा Myopia यहीं पे कवर हो जाएगा। तो देखो भाई, नियर बाय ऑब्जेक्ट्स क्लियरली दिख रहे हैं, बराबर, नियर बाय का तकलीफ नहीं है। फार अवे ऑब्जेक्ट्स कैसे हैं, अनक्लियर है। तो इमेज जो है वो कहां बन रही है, रेटिना के पहले बन रही है। The light rays from a distant object they will converge at a point in front of the retina, बराबर है। So what are the reasons the defect may arise due to? सबसे कॉमन रीजन होता है elongation of the eyeball, eyeball लंबा हो गया। दूसरा रीजन हमने क्या बताया था, curvature of cornea and the eye lens will increase, curvature बढ़ जाएगा तो लाइट ज्यादा बेंड होगी। एंड एक तीसरा रीजन भी हमने बताया, सिलियरी मसल्स बराबर से रिलैक्स नहीं हो पा रहे हैं, स्पैज्म हो गए हैं, ये भी एक रीजन है। कूल। तो करेक्ट किस तरह किया हमने, it is corrected using a concave lens, a diverging lens of suitable focal length. तो देखो भाई, आंख के पहले हमने लगा दी कॉन्केव लेंस, लाइट डाइवर्ज होके आंख के अंदर जाएगी एंड बराबर फोकस रेटिना पे होगा light. Cool. So this is everything about myopia. इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बात यहीं पे खत्म हो जाएगी।
Myopia हमने पढ़ लिया, तो क्या बचा? Hypermetropia, जिसको क्या बोला है? फार साइटेडनेस। फार साइटेड मतलब अब क्या, दूर का दिख रहा है, फार साइटेड दूर का दिख रहा है, नजदीक का नहीं दिखेगा। Myopia का एकदम उल्टा। तो क्या हो रहा है देखो, अगर एक बंदा है जिसको Hypermetropia हुआ है, अगर वो बुक पढ़ रहा है तो उसको बुक में क्या लिखा हुआ है ये दिखेगा नहीं। लेकिन अगर ये बंदा बुक को ऐसा दूर पकड़ता है तो उसको दिखेगा क्या लिखा हुआ है। समझ रहे हो? अगर बुक को दूर पकड़ते हैं तो दिख रहा है, नजदीक लाते हैं तो दिखता नहीं है। मतलब कैन आई से जो Near point होता है ना, what is the near point? Minimum distance between eye and object. ये Near point दूर चला गया है। पहले कितना होता था, मतलब नॉर्मल कितना होता है, 25 सेंटीमीटर, तो अब ये Near point 25 नहीं रहेगा, ये आंख से दूर चला गया है। Are you understanding? So what is happening here? The near point of the eye is no longer at 25 centimeter, it has shifted farther away. Book को ऐसा दूर पकड़ना पड़ेगा। समझ रहा है क्या? समझो, अंडरस्टैंड द इशू नाउ। ये जो लाइट की रेज आ रही है ना from a near by object, ये रेज कन्वर्ज तो होती है लेकिन बराबर कन्वर्ज नहीं हो पाती है। ये रेज रेटिना के ऊपर फोकस नहीं हो पाती है, तो जो इमेज है ना वो कहां बन रही है? रेटिना के पीछे बन रही है। इशू समझो, the image of a nearby object forms behind the retina. Image retina के ऊपर फोकस नहीं हो रहा है। तो अब इसका रीजन क्या है? देखो, नंबर वन रीजन ये है, curvature of the cornea and the eye lens decreases. Cornea का कर्वेचर कम हो गया है, लेंस का कर्वेचर कम हो गया है। अगर कर्वेचर कम हो जाएगा तो क्या होगा? Converging power of the lens will be less. मतलब हमारी जो लेंस है वो लाइट को बराबर बेंड नहीं कर पाएगी, बराबर से कन्वर्ज नहीं कर पाएगी। एंड अगर लाइट बेंड नहीं होगी तो इमेज कहां बनेगी? रेटिना के पीछे बनेगी ना। इमेज रेटिना के ऊपर फोकस नहीं हो पाएगी। मुद्दा समझ रहे हो, कहानी समझ रहे हो पक्का? क्या हुआ यहां पे? कॉर्निया एंड लेंस का कर्वेचर कम हो गया, Myopia का एकदम उल्टा हो रहा है, एग्जैक्टली ऑपोजिट। एंड दूसरा रीजन देखो क्या है, आईबॉल को ध्यान से देखो, आईबॉल क्या हो रहा है? थोड़ा चपटा हो गया है, थोड़ा फ्लैट हो गया है। लेंस और रेटिना के बीच का जो डिस्टेंस है वो कम हो गया है, तो इमेज कहां बनेगी? रेटिना के पीछे बनेगी। देखो, due to flattening of the eyeball, distance between lens and retina decreases. समझा? दो रीजन, कॉर्निया का एंड लेंस का कर्वेचर कम हो गया, आईबॉल चपटा हो गया, ये दोनों रीजन हो सकते हैं। कूल। तो अब क्या करें, correction कैसे करें? देखो ये रेज आ रही है, प्रॉब्लम क्या है, हमारी लेंस बराबर कन्वर्ज नहीं कर पा रही है, इमेज रेटिना के पीछे बन रही है। तो हम क्या करेंगे ना, ये जो रेज आ रही हैं इनको हम कन्वर्ज करके आंख के अंदर भेजेंगे। हमने पढ़ा है convex lens is a converging lens, तो यहां पर लगा देंगे कॉन्वेक्स लेंस। अब देखो लाइट की रेज कन्वर्ज हुई एंड फिर लेंस भी उसको कन्वर्ज करेगी एंड बराबर इमेज कहां बनेगी, रेटिना के ऊपर, लाइक दिस। समझा? तो क्या लिखने का, the defect can be corrected by using a convex lens with a proper focal length. Convex lens is a converging lens. दूसरी बात, कॉन्वेक्स लेंस का जो फोकल लेंथ होता है वो पॉजिटिव होता है, तो जिसको Hypermetropia है उसका चश्मे का पावर क्या रहेगा, प्लस में रहेगा, पॉजिटिव में रहेगा, बराबर है। एंड एक और बात, चश्मे में एक्चुअल कॉन्वेक्स लेंस यूज नहीं होता है, ये वाली लेंस यूज होती है, इसको क्या बोलेंगे, पॉजिटिव मेनिस्कस। अब फर्क देखो यहां पे, इसका जो मिडल पार्ट है वो मोटा है एंड इसकी जो साइड्स हैं वो थोड़ी पतली हैं, and this is a converging lens. तो ये कहां यूज होती है, Hypermetropia के चश्मे में। एंड नेगेटिव मेनिस्कस कहां यूज होती है, Myopia के चश्मे में। डिफरेंस एकदम क्लियर हो रहा है, मुद्दा एकदम क्लियर हो गया है यहां पे, पक्का। तो देखो एक पूरा ओवरव्यू इसका आप ले लेना screenshot. Far away objects are clear है ना, दूर का जो है वो बराबर क्लियर दिख रहा है। Near by objects are unclear. मेरे को बताओ इमेज कहां बन रही है, रेटिना के पिच्छू पीछे बन रही है। अच्छा, the light rays from a nearby object arriving at the lens, they will get converged at a point behind the retina. What are the reasons for this? Come on, the defect may arise due to number one, eyeball chapta, flattening of the eyeball, and number two, curvature of cornea and lens कैसा हो गया, डिक्रीज हो गया है। The curvature of cornea and the lens will decrease. Light बराबर बेंड हो पा रही नहीं है, समझ रहे हो? तो इसको करेक्ट कैसे करेंगे? Corrected using a convex lens, a converging lens of proper focal length. तो आंख के पहले लगा देंगे कॉन्वेक्स लेंस, लाइट कन्वर्ज होके आंख के अंदर जाएगी एंड बराबर रेटिना के ऊपर इमेज बनेगी। लास्ट बात, कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ कैसा है, पॉजिटिव है, तो चश्मे का नंबर कैसा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। यहां तक समझा? टेक अ स्क्रीनशॉट। पूरा Hypermetropia इधर खत्म। एक और डिफेक्ट है हमारे पास मार्केट में, एकदम फ्रेश फ्रेश नया नया माल आया हुआ है, नया नहीं है पुराना ही है। इसका नाम है presbyopia, presbyopia, जिसको हम ओल्ड एज Hypermetropia भी बोल सकते हैं। अब ये जो है ना, ये 35-40 की उम्र के आसपास लोगों में होने लगता है एंड जनरली ये सभी को होता है।
तो इसमें होता क्या है सुनो, फार अवे ऑब्जेक्ट्स, दूर की चीजें क्लियर है, दिख रहा है, near by objects are unclear. Same ना, Hypermetropia जैसा ही है, लेकिन ये कभी होता है ओल्ड एज में होता है, मतलब around the age of 40 years. And इसका रीजंस भी अलग है, ध्यान से सुनना। यहां पे क्या हो रहा है, muscles near the lens lose their ability to change the focal length. कौन से मसल्स? Ciliary muscles. अब बहुत ध्यान से सुनो, ये जो सिलियरी मसल्स होते हैं ना, ये वीक हो जाते हैं, ये मसल्स बराबर से कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पा रहे हैं। एंड मसल्स अगर कॉन्ट्रैक्ट नहीं होंगे तो लेंस का फोकल लेंथ वो लोग चेंज नहीं कर पाएंगे, एंड फोकल लेंथ चेंज नहीं होगा तो नजदीक का दिखाई नहीं देगा। एंड एक और बात होती है, हमारी जो आंख की लेंस होती है ना, उसका भी फ्लेक्सिबिलिटी, इलास्टिसिटी धीरे धीरे कम होते जाता है विथ एज। एंड ये दोनों रीजंस के कारण at the around the age of 40 years हमें नजदीक का दिखाई नहीं पड़ता है। ठीक है, तो डिफरेंस समझो, प्रेसबायोपिया एंड Hypermetropia दोनों में नजदीक का दिखाई नहीं देता है, लेकिन दोनों का होने का रीजन अलग है। Hypermetropia में क्या हो रहा था, कॉर्निया का लेंस का कर्वेचर कम हो रहा था, आईबॉल चपटा हो रहा था, रीजन अलग था। यहां पे रीजन क्या है, सिलियरी मसल्स वीक हो गए हैं, फोकल लेंथ चेंज नहीं कर पा रहे हैं, लेंस का भी इलास्टिसिटी कम हो गया है, फ्लेक्सिबिलिटी कम हो गया है। I hope difference is very very clear, crystal clear, ठीक है ना। एंड दूसरी बात, यहां पर भी क्या होगा, near point of the eye will shift farther from the eye. Book को ऐसा दूर पकड़ के पढ़ना पड़ेगा, आदमी दिख रहा है ना पीछे, उसके जैसा। एंड इसको करेक्ट किस तरह करेंगे, obviously we will use a convex lens of suitable focal length. तो इस इनका भी चश्मे का पावर कैसा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, बिकॉज कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ कैसा होता है, पॉजिटिव। कूल, ये हो गया प्रेसबायोपिया। एंड फिर कुछ लोग आते हैं जिनको Myopia and Presbyopia का एक कॉम्बिनेशन हो जाता है, दोनों हो जाता है साथ में, ना दूर का दिखता है ना नजदीक का दिखता है। They can't see anything, they are not able to see near as well as far away objects, बेचारे। तो इनका जो चश्मा होता है ना, इनके चश्मे में दोनों लेंस होती हैं। अब देखो चश्मे का जो अपर पार्ट है, it is concave to correct myopia, ठीक है, कॉन्केव है तो Myopia के लिए। एंड जो नीचे का पार्ट दिख रहा है ना, it is convex to correct what, presbyopia. तो उनके चश्मे में दोनों टाइप की LENSES एक साथ आती हैं, कॉम्बिनेशन लेंस। कूल। तो यहां होते हैं हमारे सारे इफेक्ट्स, इफेक्ट्स नहीं भाई, डिफेक्ट्स ऑफ आई, एंड उनका correction भी हमने पढ़ा। आई होप कंसेप्ट क्लियर है, मुद्दा एकदम क्लियर हुआ है। अगर वीडियो सच में अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, and as usual thank you very much for watching.